हेलो स्टुडेंट्स आता सगलेंचे बारावीचे एक्जाम जालेले हैत काई बोर्ड चे रिजल्ट्स पन लागलेले आहेत आने खुब पैरेंट्स ला आपले मुलानना कंप्यूटर सायंस फिल्ड मदे अडमेशन गाएचे तर गंप्यूटर सायंस मदे अना इंजीनेरिंग येता बीसे येता आनी बीबीए हीपन एक फिल्ड आये तर बीबीए सीए या फिल्ड बदल आपन आज डिस्कस करना रहोत चला तर मां बहुआत बीबीए सीए बदल तर BBA CA Bachelor of Computer Application आस पन आपन ताला मनतू कि मा Bachelor of Business Administration in Computer Application दोनी कोर्सेस हे एक चायत काईटी कानी BBA CA आसा मनला जाता आनी काईटी कानी BCA आसा पन मनला जाता थोड़ासा डिफरेंस या मद है तो आपन पुड़े डिसकस करना रहा चाहोत तर BBA CA मद है आपन इंट्रोड़क्शन का आए ता कोर्स तर हाथ तीन वर्षाचा डिगरी कोर्स आए जो कोर्स सहा सेमिस्टर मद है डिवाइड होतो आनी या कोर्स मद है आपनला कम्पिटर सब्जेक्ट आए, मैथेमेटिकल सब्जेक्ट आए त्या सगला गोश्टिम बंदल आपन थोड़ाचा डिसकस करना रहात कोर्स इंट्रोड़क्शन मद है तर तुम्हीं बगीतला तर डिगरी शाल बी टाइटला एज बैचलर आफ बिजनिस अडिनिस्टरेशन इन कंप्यूटर अप्लिकेशन आशी डिगरी तुम्हाला मेलना रहा अंडर दे फैकल्टी आफ कामर्स and management मझे ही कामर्स अनि मैनेजमेंट फैकल्टी चां अंडर तुम्हाला यी डिगरी मीलना रहा दूसरी एक BCHE डिगरी आहे ती आहे science faculty चांडर ते आपन वेगडा सेशन मदे discuss करूयाँ first year BBA CA is choice based credit system which is implemented मजी 2021 पासुन नवीन credit system चालू जाली लिया है आनी 2021 2021 आसा तीन वर्षा ताह सिला एक batch अल्री इंडस्ट्री मदे ही गेली लिया है तो तुमची जी नवीन बैच ही यही लिही मला आते थर्ड बैच आसना रहे हो तुमची प्रोग्राम objective कायात मजी आप BBA CA मेन objective कायत तर ते समझुन गी हुयात इट इस तु produce skill oriented human resource मजी BBA CA हा professional course है जो तीन वर्षा ता course है मजी IT मदे जर career करायचा सेल बारावी नंतर तर हा तीन वर्षा चा प्रोफेशनल कोर्स केला नंतर काही colleges मदे IT companies एताथ campus selection होता ने तुम्हाला job लागो शुकतो मजी तुम्हाला skills जर शिकाई चास्तिल computer related तुम्ही BBA CA के लदरी चालना रहे second to import practical skills among students practical oriented subject जासता है to make industry ready resource IT मदे नक्की कुटला resource लागना रहे human resource जो लागना रहे तो human resource create करायचा काम या BBA CA course मदे करना रहो तापन तन अंतर to bring the spirit of entrepreneurship तुम्हाला जर स्वता चा business चालू करायचा असे तरी या course मदना तुम्हाला insights मेड़ना रहे मजे जर तुम्ही BCA करता है BCA मदे web development आए एक topic आए तुम्ही website development चीकुन तुमचे तुमचे स्वता चे जॉब स्वता चे कामगिऊँ शकता आनि तुमचे वेगड़ा बिजनिस सेटप कर ऊखता तरहें आंट्रपिनर्शिप स्पिरीट जेनरेट करना साथी पन हाँ कोर्स बेटर आये बेस्ता है । प्रोग्राम स्ट्रक्चर का है। प्रोग्राम स्ट्रक्चर है तीन वर्षा चा कोर्स सा सेमिस्टर है द bogडों कि मुलां ना कम्पैटर सांस गया द रहा कोर्स में त्याच details मुलां साथी डिजाइन के लीके रहे जा मुलां ना कर डिदर डिदीजिबल वाद की ध्री बादारी घृत्त computer application after passing 12th standard बरवर from any stream with English as passing subject English हाँ एक subject फक्त पाई जे आनि तुम्ही 12 वी मदे तुम्हाला math नसेल तरी चालना रहे आनि minimum passing percentage 40% है मजे ज़र तुम्हाला 40% 12 वी मदे आसतील तरी तुम्हाला BBA CLA admission गेता एना रहे हे eligibility है 40% हा eligibility criteria है 40% है तुम्हाला कुट लही college मदे admission मेल आसा होत नहीं 40% हा eligibility criteria है प्रत्ते college ला merit list लागते आनि तुम्हा merit based admissions होता 40% है याचा meaning फक्त तुम्हा eligible हात तुम्हाला college ला form fill करा, registration करा तुम्हान अंतर merit मदे ज़र तुम्हा नंबर आला तर तुम्हाला तुम्हाला BBACA ला BCA ला admission में ना रहे लक्षा टासुद्या क्लियर आहे कि तुम्हाला 12 फक्त English as a subject में तुम्हाला आसा ला पाई जहें आनि English मदे क्यले आसा ला पाई जहें माच ची कुटली इस कंडिशन इथे नहीं है 3-year diploma after SSE मज़े तुम्हाज तुम्हाला तुम्हाला BCA कोर्स करता है ना रहे क्योंवा दोन वर्षा चा जर तुम्हाला फार्मसी डिपलोमा के लासेल तुम्हाला BCA जर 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 तुम्हाला BC 12 विनांतर तीन वरं साथ डिपलोँमा आमेडी कि वह को भाराइव आ धूम्हों कि दो फार्बीकवाल computer science तर आपन करतो है पन computer science ला जे कही required inputs लागना रहे जसे कि mathematics है computer science मदे तुम्हाला लागना रहे तर ते कैसे साथी लागना रहे एचा बदल आपन आज उन वेगडा सेशन्स मदे डिसकस को रहे है पन आत्ता अपलाला syllabus जो डिसकस कराएचा है तो BBA, CA चा complete तीन वर्चा चा syllabus है तर semester wise syllabus है तर first semester ला तुम्हाला business communication, POM, C language, DBMS, database management system, statistics आणी lab हे main सहा subject है आणी एक add-on subject PPA, principle of programming algorithms हाई एक extra 38 सा एक तुम्हाला course वेगडा करावा लगतों मझे total साथ subject है त्या मदेज वर तुम्हीं बगई इतला तर C language आणी DBMS हे दोन programming subject है आणी statistics तुम्हाला एक mathematical subject आणी दोन business communication आणी POM हे दोन management subject तरा से complete subject जेत है तोड़े से combination of subject है वेगड़े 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 शिकावला जातील बिजनिस subject शिकावला जातील प्रोग्रामिंग subject पना है mathematics पना है तर ओर ओर ओल इंप्रूमेंट या कोर्स मदे मुलांची होना रहे second semester ला organizational behavior and HRM human resource management second financial accounting मझे जी मुला अकरवी बारवी commerce कोरून BBA से ला एता त्यानना एक advantage हाए कि त्यानना हा subject easy जाई financial accounting कि वहाँ इन डेप थोड़ोस आवजन जासता शिकावला मिले त्यानंतर business mathematics तुम्हाल या से मिस्ट्र ला है RDBMS आनी web technology मझे second semester ला जी programming languages आये त्या RDBMS है का है relational database management system आनी second web technology महाश्यमी तुम्हाला मनालो कि तुम्हाला website development शिकाए चे तुम्हाला website development साथी जा technology बेसिक लेवल लागता है HTML CSS आनी JavaScript तुम्हाला या वेब टेकनोलोजी session मदे क्या वेब टेकनोलोजी सब्जेक्ट मदे चे कला मिलना रहे और प्लस तुम्हाला या से मिस्ट्र ला पन प्राक्टिकल ला आव आसना रहे और एडवांस ही आईज आड़न सब्जेक्ट 30 आर लाचा नी laboratory तुम्हाला आसना रहे और प्रत्यक सेमिस्ट्र ला कंप्यादर लाब ही आसना रहे त्यामोले या सब्जेक्ट मदें कि मा या कॉर्स मदून मुलांसा maximum practical knowledge बीड़़ और ये कही सहा सेमिस्ट्र मदे programming languages शिक्ना रहे त्यान अंतर तुम्हाला IT मदे जाब मिला चंसेज वाड़ता जरु तुमसा प्राप्पर आभ्वा सासेल तुम्ही व्यवस्तित सकड़े practical courses के लेल आसतील तुम्हाला थर्ड येर ला तुमसा campus selection हुआ शकता तुम्हाला थर्ड येर मदे थर्ड सेमिस्टर ला तुम्हाला डेटा स्ट्रक्चर, सॉफ्ट्वेर इंजिनियरिंग, अंग्यूलार, पीएच्प, बिग डेटा नी ब्लॉक्चेन, यह उड़े प्रोग्रामिंग सब्जेक्ट तुम्हाला थर्ड सेमिस्टर मदे शिक्काई चेन, ताम अधे कही और मदे अंग्यूलार और पीएच्प, बिग डेटा और ब्लॉक्चेन, यह दो गमपे की तुम्हाला एक-एक सब्जेक्ट चूज कराईचा है, सेकेंड येर ला, सेकेंड सेमिस्टर मदे तूटल फोर्थ सेमिस्टर मदे तुम्हाला नेटवर्किंग, अब्जेक्ट ओरिंटेड सब्जेक्टा, CPP कंप्शी रिलेटर सब्जेक्टा, OS कंप्शी रिलेटर सब्जेक्टा , मझे जर तुमितला तर फोर्फ ऐत कि मैंब्जेक्टर जियर प्जेक्टा आनि एक प्रोजेक्ट तुम्हाला 5th semester ला डेवलप करायाचा है या semester में मदे पन तुम्हाला maximum computer subject है आनि 6th semester ला मंजे थर्ड येर चे लास semester मदे जा वेलेज तुम्चा IT companies तुम्चा campus मदे येतात वेगवगड़ा college मदे वेगवगड़ा IT companies येतात तुम्हा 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 ओफ campus पन companies ला अप्रोच करू शकता तुम्हाला recent trends इन IT, software testing, advanced java, android programming और .NET programming आनि एक major project तुम्हाला 3rd year ला लास semester ला डेवलप करायाचा है तर हे total syllabus होता तर इन short जर सांगायचा असेल तर तुम्हा तीन वर्षा मदे maximum programming languages इताशी काला मेरना रेत first year मदे तुम्हाला business mathematics, statistics, organizational behavior, principle of management आशा पद्दती चे जे कही supplementary subject लागना रेत जे important हैत computer engineering मदे कि वा software engineering मदे जर तुम्हाला career करायाचा आसेल तर ये non computer subject जैसा आपन तला statistics मनों कि वा mathematics मनों मुलाना सवाट ते की math काय करायाचे तर mathematics ही तुम्हाला programming साथी compulsory लागना राचे तर हे लक्षा तेवा तुम्हाला math perfect आसाला पायजे आसना ही पन जी कही basic addition, subtraction, multiplication, normal जै आपन arithmetic operations मनतो ते उड़ा mathematics तुम्हाला हे लागना राचे आनि ते mathematics तुम्हा फर्स्ट येर मदे complete clear हुईल आकाउंचे basic concepts पन तुम्हाला टाच फर्स्ट येर लाच शिकला जाना राच आनि तितुनस तुम्हाला second year onwards तुम्हाला pure programming subject computer related subject शिकला मिलना रहे तर हा कोर्स प्रोफेशनल कोर्स है तीन वर्षा चा डिग्री कोर्स है या कोर्स लाग कुटला ही स्ट्रीम चा मुलगा या कोर्स लाइडमिशन गेवू शकतो या वेतिरिकत अजुन ज़र तुम्हाला कई doubts आस्तील खुब फास्त ज़र वीडियो जाला से वाड़ा तासेल तर तुम्ही तुम्हाला कॉलेज सिलेक्शन ला कई प्रावलम हेते है पुन्या मदे किती कॉलेजेस आ है कुटला कॉलेला काय मिरिट आ है हे समझत नसेल तर तुम्ही वाट्सप करा तेचा वर्थी तुम्हाला आमी सगड़े डीटेल्स सेंड करू थैंक्यू आल दे बेस्ट